हेलो स्टूडेंट, आज हम BSc part one subject zoology paper two unit two chapter one fishes के अंतर्गत migration in fishes का अध्ययन करने जा रहे हैं। आज के इस लेक्चर वीडियो सेशन में मैं doctor Ramesh Kumar Tamboli, assistant professor of zoology, Kirorimal government arts and science college Raigarh, आप सभी का स्वागत करता हूं। migration को अध्ययन करने के दृष्टिकोण से हमने विषय वस्तु को इन बिंदुओं पर केंद्रित किया है। Definition of migration, movement during migration, shoaling and schooling during migration, common migratory fishes, types of migration on the basis of routine, types of migration on the basis of needs, types of migration on the basis of habitat, factors influencing migration and significance of migration. Fish के बारे में ये सामान्य सी जानकारी है कि fish एक्वेटिक वर्टिब्रेट्स हैं जिनमें पेयर्ड फिन्स पाए जाते हैं। पेयर्ड फिन्स के रूप में पेक्टोरल और पेल्विक फिन्स पाई जाती हैं। fishes एक्वेटिक होती हैं और ये फ्रेश वाटर, मेराइन, यूस्टरीज और मार्शी हैबिटेट्स पर पाई जाती हैं। migration fishes में एक प्राकृतिक और स्वाभाविक रूप से प्रदर्शित होने वाला व्यवहार है। fishes की अलग-अलग जातियों में अलग-अलग प्रकार से migration देखने को मिलता है। आइए सबसे पहले हम देखें डेफिनेशन ऑफ migration. migration को कई तरीकों से परिभाषित किया गया है। इनमें से पहला, migration is the movement of large number of animal from one place to another place for their needs and various reasons. एक स्थान से दूसरे स्थान की ओर fishes के समूह का जाना उनकी आवश्यकताओं और विभिन्न कारणों से होता है, इसे migration कहा जाता है।
Number of fishes show a periodic movement from one dwelling place to another. Fishes एक निश्चित अंतराल के बाद अपने मूल आवास से किसी दूसरे आवास की ओर गति कर जाती हैं और इस पीरियोडिक मूवमेंट को migration कहा जाता है। The movement of large number of fishes for purpose of feeding and breeding is called migration. Fishes में फीडिंग के उद्देश्य से और ब्रीडिंग के उद्देश्य से जब बड़ी संख्या में किसी अन्य स्थान पर चले जाना, यह migration कहलाता है। निकोलिस्की ने उन्नीस में migration को परिभाषित करते हुए कहा था कि migration is an adaptation towards increasing the abundance of species. Baker उन्नीस सौ अंठानवे इन्होंने migration को इस तरह से परिभाषित किया है कि migration is the act of moving from one spatial unit to another. एक सुनिश्चित स्थान से दूसरे स्थान की ओर जाने की जो प्रवृत्ति है यह migration कहलाती है। Movement during migration. Fishes migration के दरमियान अलग-अलग तरह का मूवमेंट प्रदर्शित करती हैं और इस मूवमेंट को कई भागों में विभाजित किया गया है। इनमें पहला है ड्रिफ्टिंग मूवमेंट। ड्रिफ्टिंग मूवमेंट यह पैसिव मूवमेंट होता है, अर्थात यह जल की धारा की दिशा में, उसके बहाव की दिशा में होता है और जल जिस दिशा में बह रहा होता है उसी दिशा में बिना किसी प्रयास के जो fishes हैं वो बहते चली जाती हैं। इस प्रकार के मूवमेंट को जो migration के अवधि में होता है उसे ड्रिफ्टिंग मूवमेंट कहा जाता है। दूसरा डिस्पर्सल मूवमेंट, यह एक रैंडम मूवमेंट की प्रक्रिया है जिसमें fish एक यूनिफॉर्म हैबिटेट से, एक सामान्य आवास से विभिन्न दिशाओं की ओर गति कर जाते हैं। इस प्रकार के मूवमेंट को डिस्पर्सल मूवमेंट कहा जाता है। तीसरा स्विमिंग मूवमेंट, यह किसी भी तरह के स्टिमुलेशन की दिशा की ओर या स्टिमुलेशन के विपरीत दिशा की ओर होने वाली गति है। उदाहरण के तौर पर यदि इलेक्ट्रिक फिशिंग के बारे में आपको जानकारी होगी तो यह उसका एक अच्छा उदाहरण है। पानी में जब इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई की जाती है तो fishes उस सप्लाई पॉइंट की ओर आकर्षित होने लगती हैं और उस जगह पर एकत्रित हो जाती हैं। तो ये इलेक्ट्रिकल स्टिमुलेशन के कारण से उनका मूवमेंट उस पर्टिकुलर डायरेक्शन पर होता है। तो इस तरह के मूवमेंट को स्विमिंग मूवमेंट कहा जाता है। और चौथा है डिनेंटन एंड कॉन्ट्राडिनेंटल मूवमेंट। यह एक्टिव प्रकार का स्विमिंग है जिसमें बड़ी सक्रियता के साथ जो fishes होती हैं वो तैरती हैं। तो डिनेटेंट मूवमेंट का आशय जल की धारा के बहाव की दिशा में तेजी के साथ, सक्रियता के साथ fishes यदि गति करती हैं, तैरती हैं, तो उसे डिनेटेंट मूवमेंट कहा जाता है। दूसरा कॉन्ट्राडिनेटेंट मूवमेंट, जल की धाराओं के बहाव के विपरीत दिशा में यदि fish तेजी के साथ, सक्रियता के साथ गति करती है, तैरती है, तो उस प्रकार के मूवमेंट को कॉन्ट्राडिनेटेंट मूवमेंट कहा जाता है। Shoaling and schooling during migration. तो शोलिंग एंड स्कूलिंग का आशय हम इस तरह से समझते हैं। शोलिंग का आशय ये हुआ कि मछलियों का एक साथ आना और एक साथ आने के बाद एक बड़ा समूह बनाना और समूह का एक साथ किसी दिशा पर प्रवास कर जाना, यह शोलिंग migration कहलाता है। और इसके उदाहरण हैं सैल्मन, हिल्सा इत्यादि। दूसरा है स्कूलिंग। स्कूलिंग में मछलियों का एक समूह उनके एक जगह पर एकत्रित होने के कारण से निर्मित होता है और वह समूह एक साथ किसी दिशा में प्रवास करते हुए आपसी तालमेल के द्वारा विभिन्न प्रकार के शेप्स बनाता है, तब इस प्रकार के migration को स्कूलिंग कहा जाता है। और स्कूलिंग की प्रक्रिया सार्डिन और टूना में आसानी के साथ देखने को मिलती है। यह उनका स्वाभाविक व्यवहार भी होता है।
कॉमन माइग्रेटरी fishes, ये कुछ fishes के नाम हैं जो सामान्य तौर पर migration करती हैं। इनमें है tuna, hilsa, salmon, herrings, cod, stickleback, eel, trout, mackerel and terrapin. इसके अलावा भी अन्य प्रकार की fishes हैं जिनमें migration की प्रक्रिया देखने को मिलती है। यहाँ पर हमने एक लिस्ट दिया हुआ है। ये स्पेशली महानदी के मुहाने पर जो माइग्रेटरी fish रिकॉर्ड की गई हैं उनके नाम यहाँ पर दिए हुए हैं और ये नाम क्रमशः क्रमांक 1 से 19 तक यहाँ प्रदर्शित किए गए हैं। ये fishes migration के दरमियान जब महानदी और सी आपस में जिस स्थल पर मिलते हैं वहाँ पर ये देखने को मिलती हैं। Type of migration on the basis of routine, उनकी दिनचर्या के अनुरूप migration भी कई प्रकार के होते हैं, जिनमें से पहला डेली migration. इसमें fishes फीडिंग ग्राउंड की ओर माइग्रेट करती हैं और इनका उद्देश्य मुख्य रूप से भोजन प्राप्त करना होता है। चूँकि यह migration प्रतिदिन होता है इसलिए इसे डेली migration कहा जाता है। दूसरा एनुअल migration. यह migration सामान्य तौर पर ब्रीडिंग ग्राउंड की तलाश में होता है और जहां fishes उस स्थान पर जाकर के ब्रीडिंग करती हैं, रिप्रोडक्शन करती हैं और स्पॉनिंग करती हैं। तीसरा जनरेशनल migration. इस प्रकार के migration में जो पेरेंट्स होते हैं वो अपने फीडिंग ग्राउंड को छोड़ करके ब्रीडिंग ग्राउंड की ओर चले जाते हैं और ब्रीडिंग ग्राउंड पर पहुंचने के पश्चात उनमें स्पॉनिंग होती है, वो अंडे देते हैं और अंडे देने के बाद पेरेंट्स की डेथ हो जाती है, वो मर जाते हैं और उस ब्रीडिंग ग्राउंड पर जो अंडे दिए गए हैं उन अंडों का विकास होता है और उनसे जो शिशु मछलियां बाहर निकलती हैं हैचिंग के उपरांत, वो पुनः माइग्रेट होकर के अपने पेरेंट के मुख्य स्थान पर आ जाती हैं, वापस लौट जाती हैं। इस प्रकार के migration को जनरेशनल migration कहा जाता है। Types of migration on the basis of needs, आवश्यकता के अनुसार migration.
वो इस तरह से हैं। पहला, फीडिंग migration, इसे एलिमेंटल migration भी कहा जाता है। आवास में भोजन की कमी होने पर fishes नए फीडिंग ग्राउंड की तलाश में अपना स्थान बदल देती हैं। इस प्रकार के migration को फीडिंग या एलिमेंटल migration कहा जाता है। दूसरा, स्पॉनिंग आर गैमेटिक migration. जो एडल्ट ब्रूडर्स होते हैं, मैच्योर पेरेंट्स होते हैं, वो ब्रीडिंग सीजन में अपने फीडिंग ग्राउंड को छोड़ करके स्पॉनिंग ग्राउंड की ओर चले जाते हैं, प्रवास कर जाते हैं। तब इस प्रकार के migration को स्पॉनिंग या गैमेटिक migration कहा जाता है। तीसरा, सीजनल आर क्लाइमेटिक migration. वातावरण में किसी भी तरह के परिवर्तन होने के कारण से या अनुकूल वातावरण की तलाश में fishes माइग्रेट कर जाती हैं, अपना स्थान बदल लेती हैं। इस प्रकार का migration सीजनल या क्लाइमेटिक migration कहलाता है। चौथा, ऑस्मोरेगुलेटरी migration. शरीर में वाटर और साल्ट, जिनको हम इलेक्ट्रोलाइट्स भी कह सकते हैं, का संतुलन बनाए रखने के लिए fishes सी से फ्रेश वाटर की ओर या फ्रेश वाटर से सी की ओर माइग्रेट करती हैं। इस प्रकार का migration ऑस्मोरेगुलेटरी migration कहलाता है। और लास्ट है जुवेनाइल migration. स्पॉनिंग ग्राउंड में जहां पर पेरेंट्स ने अंडे दिए हैं, वहां अंडों के भीतर जब शिशुओं का विकास पूरा हो जाता है, वो अंडों से हैच करके बाहर निकलते हैं और बाहर निकले हुए शिशु या जो लार्वा हैं, ये अपने पेरेंट्स के फीडिंग हैबिट या फीडिंग ग्राउंड की ओर वापस लौट जाते हैं। तो शिशुओं का अपने पेरेंट्स के फीडिंग ग्राउंड की ओर वापस आना, इस तरह का जो migration है वह जुवेनाइल migration कहलाता है। Types of migration on the basis of habitat. Fishes के मुख्य रूप से दो तरह के आवास होते हैं, पहला सी वाटर और दूसरा है फ्रेश वाटर। Migration fishes का एक स्वाभाविक व्यवहार होता है। हैबिटेट के आधार पर, आवास के आधार पर migration को इस इतने भागों में क्लासिफाई किया जा सकता है। पहला पोटेमोड्रामस, दूसरा ओसिनोड्रामस, तीसरा एम्फीड्रामस, चौथा डायड्रामस। यह डायड्रामस एनाड्रामस और केटाड्रामस प्रकार का होता है। पांचवा लैटिट्यूडनल, छठवां वर्टिकल और सातवां है शोरवर्ड migration. आइए क्रमिक रूप से हम migration के इन प्रकारों का विस्तार से अध्ययन करते हैं। पहला potamodromous migration. Potamodromous migration fishes का एक फ्रेश वाटर हैबिटेट से दूसरे फ्रेश वाटर हैबिटेट में migration करने की प्रक्रिया को पोटेमोड्रामस migration कहा जाता है और इसके बेहतर उदाहरण हैं कार्प्स और ट्राउट। इस चित्र के माध्यम से हम ये देख रहे हैं कि fishes जो फ्रेश वाटर में रहती हैं, डाउन स्ट्रीम पर रहती हैं, वो किन्हीं भी कारणों से अप स्ट्रीम की ओर माइग्रेट कर जाती हैं और migration करने की जो वजह है ये उन्हें भोजन की आवश्यकता, स्पॉनिंग या ऑक्सीजन रिच जोन के रूप में हो सकती है। और यहाँ प्रवास करने के बाद, माइग्रेट करने के बाद वो पुनः वापस अपने डाउन स्ट्रीम पर आ जाती हैं। तो मूलतः यहाँ जो migration है वो फ्रेश वाटर हैबिटेट से फ्रेश वाटर हैबिटेट की ओर ही हो रहा है, इसलिए इस तरह के migration को पोटेमोड्रामस migration कहा जाता है। दूसरा, यह ओसियनोड्रामस migration कहलाता है। ओसियनोड्रामस migration में fishes का सी अर्थात समुद्र से जो कि उनका आवास होता है, उसी समुद्र में एक स्थान से समुद्र के किसी दूसरे स्थान पर माइग्रेट कर जाना ओसियनोड्रामस migration कहलाता है और इसके उदाहरण हैं क्लूपिया, टूना और थोमस। इस चित्र में हम देख रहे हैं कि समुद्र में कोरल एरिया पे या रीफ एरिया पे रहने वाली जो fishes हैं वो भोजन की तलाश में या स्पॉनिंग की तलाश में उसी समुद्र के किसी दूसरे भाग पर चली जाती हैं और इस भाग को वो स्पॉनिंग ग्राउंड के रूप में या फीडिंग ग्राउंड के रूप में चयन करती हैं और यहाँ स्पॉनिंग करने के बाद वो पुनः वापस अपने मूल आवास पर लौट आती हैं। चूँकि यहाँ पर migration समुद्र के भीतर ही एक स्थान से दूसरे स्थान पर हो रहा है, इसलिए इस तरह के migration को ओसियनोड्रोमस migration कहा जाता है। तीसरा, यह एम्फीड्रोमस migration कहलाता है। एम्फीड्रोमस migration में fishes का सी वाटर हैबिटेट से फ्रेश वाटर हैबिटेट एवं फ्रेश वाटर हैबिटेट से सी वाटर हैबिटेट में फ्रीली मूवमेंट, स्वतंत्रतापूर्वक migration की जो प्रक्रिया है वह एम्फीड्रोमस migration कहलाती है और इसके उदाहरण हैं चेनोस, मेगालोपा एटसेट्रा। यह एम्फीड्रोमस migration सामान्य तौर पर फीडिंग के लिए ही होता है, ब्रीडिंग के लिए यह नहीं होता है। चौथा, डायड्रोमस migration. यह डायड्रोमस migration दो प्रकार का होता है। पहला, एनाड्रोमस migration. एनाड्रोमस migration में fishes सी से फ्रेश वाटर की ओर माइग्रेट करती हैं और इनका यह जो migration होता है यह मेनली ब्रीडिंग के लिए होता है और इसके उदाहरण हैं सैल्मन, स्टर्जन्स, हिल्सा इत्यादि। इस चित्र में हम देख रहे हैं कि ये जो एनाड्रोमस fishes होती हैं ये मुख्य रूप से समुद्र में रहती हैं, ये इनका प्रमुख आवास होता है और समुद्र से ये यूस्टरीज से होते हुए रिवर में चली जाती हैं, अर्थात साल्ट वाटर से ये फ्रेश वाटर में चली जाती हैं और इस तरह के प्रवास को एनाड्रोमस migration कहा जाता है। यूस्टरीज का आशय उस जल से है जहां पर नदी समुद्र से मिलती है और इस यूस्टरी में जल की जो क्वालिटी होती है वो न तो फ्रेश वाटर होती है न वो साल्ट वाटर होती है, बल्कि वो मिक्स्ड वाटर होती है। ऐसे स्थल को यूस्टरीज कहा जाता है। तो ये fishes सी वाटर से यूस्टरीज के माध्यम से होते हुए रिवर में चली जाती हैं। सैल्मन इसका एक अच्छा उदाहरण है। सैल्मन जब परिपक्व हो जाती है तो मेल और फीमेल दोनों यूस्टरीज से होते हुए रिवर में लंबी दूरी तक माइग्रेट कर जाती हैं और रिवर के उस भाग में जहां ऑक्सीजन की उपलब्धता प्रचुर होती है वहाँ स्पॉनिंग होती है, ब्रीडिंग होती है और उसके उपरांत जो अंडे दिए जाते हैं इन अंडों का विकास भी रिवर में ही होता है। अंडे देने के बाद जो मेल और फीमेल ब्रूडर्स होते हैं ये मृत हो जाते हैं, ये मर जाते हैं और इन अंडों से जो शिशु निकलते हैं वो शिशु कुछ समय के पश्चात रिवर को छोड़ करके पुनः यूस्टरी से होते हुए ये वापस समुद्र में अपने पेरेंट के आवास पर लौट आते हैं। तो यहाँ पर मुख्य रूप से जो migration है वो समुद्र से फ्रेश वाटर या रिवर की दिशा पर हो रहा है, इसलिए इस तरह के migration को एनाड्रोमस migration कहा जाता है। दूसरा कैटाड्रोमस migration, यह एनाड्रोमस के विपरीत होता है। इसमें जो fishes होती हैं वो फ्रेश वाटर से समुद्र की ओर माइग्रेट कर जाती हैं और उनका उद्देश्य ब्रीडिंग का होता है। इसके उदाहरण है एंगुला। ये एंगुला जो फ्रेश वाटर या रिवर में पाई जाती है, जो यूस्टरीज से होते हुए समुद्र में चली जाती है और समुद्र में अंडे देने के बाद यह वापस रिवर में लौट आती है। क्योंकि वयस्क का मूल आवास रिवर है और वह ब्रीडिंग या स्पॉनिंग के लिए सी वाटर की ओर माइग्रेट कर रही है, तो इस तरह का migration कैटाड्रोमस migration कहलाता है। पांचवा है लेटीट्यूडनल migration. fishes का क्लाइमेट चेंज होने के कारण से, जलवायु या मौसम में परिवर्तन होने के कारण से वो अपना स्थान बदलती हैं, तो इस प्रकार के migration को लेटीट्यूडनल कहा जाता है। और मुख्य रूप से क्लाइमेट चेंज के कारण से वो fishes जो कि उत्तरी गोलार्ध में या नॉर्थ पोल जोन में रहती हैं, वो साउथ पोल जोन या दक्षिणी गोलार्ध की दिशा पर माइग्रेट करती हैं तथा साउथ पोल की जो fishes होती हैं वो नॉर्थ पोल जोन की दिशा पर माइग्रेट करती हैं। तो इस प्रकार के migration को लेटीट्यूडनल migration कहा जाता है। इसे क्लाइमेटिक migration के नाम से भी जाना जाता है। उदाहरण के तौर पर जो स्वार्ड fish है यह माइग्रेट करती है स्प्रिंग सीजन में नॉर्थ दिशा की ओर और साउथ दिशा की ओर ये ऑटम सीजन पर माइग्रेट करती है। तो क्लाइमेट जब भी परिवर्तन होता है ये माइग्रेट करती हैं। उदाहरण के तौर पर यदि उत्तरी गोलार्ध में ठंड पड़ने लगती है, बर्फ जमने लगती है, यहाँ का तापमान काफ़ी नीचे गिर जाता है, भोजन की कमी हो जाती है, ऐसी दशा में इस नॉर्थ पोल की fishes नॉर्थ पोल को छोड़ करके उन क्षेत्रों की ओर प्रवास कर जाती हैं जहाँ का तापमान शरीर की आवश्यकता के अनुरूप होता है तथा इस जगह पर भोजन की भी पर्याप्त उपलब्धता होती है। इस तरह के migration को लैटिट्यूडनल migration कहा जाता है। छठवां, वर्टिकल migration. वर्टिकल migration आमतौर पर fishes में होने वाला स्वाभाविक और प्रतिदिन नियमित रूप से होने वाला migration है, जिसमें समुद्र की गहराई से समुद्र की सतह की ओर migration करती हैं और समुद्र की सतह से समुद्र की गहराई की ओर migration करती हैं। इस प्रकार के migration को चूंकि ये बॉटम से सरफेस की ओर, बॉटम से सरफेस की ओर वर्टिकल डायरेक्शन में या सरफेस से बॉटम की ओर वर्टिकल डायरेक्शन पे होता है, इसलिए इस तरह के migration को वर्टिकल migration कहा जाता है। यह वर्टिकल migration भोजन की तलाश में, शेल्टर या सुरक्षा की तलाश में या स्पॉनिंग आदि के लिए होता है। उदाहरण है स्वॉर्ड fish. ये जो स्वॉर्ड fish है ये वर्टिकली डाउनवर्ड माइग्रेट करती है समुद्र की गहराई में भोजन की तलाश में। ये इसका प्रमुख उदाहरण है। आइए सातवें तरह के migration के बारे में देखें। यह है shoreward migration. Shoreward migration में fishes अपने जलीय आवास से जमीन से होकर, स्थल से होकर के दूसरे जलीय आवास की ओर माइग्रेट करते हैं। यह migration अस्थायी होता है और इस प्रकार के migration को शोरवर्ड migration कहा जाता है। तो एक पौंड से, मान लीजिए ये एक पौंड है, ये दूसरा पौंड है, तो एक पौंड से दूसरे पौंड के जाने के लिए बीच का यह जो भाग है ये जमीन का हिस्सा है। ये हिस्सा मार्शी भी हो सकता है। तो कोई fish यदि एक्वेटिक हैबिटेट से, या हम कह सकते हैं वाटर से, इस मार्शी एरिया से होते हुए, जमीन से होते हुए दूसरे पॉन्ड पर या दूसरे वाटर बॉडीज पर प्रवास करती है, तब इस प्रकार के migration को शोरवर्ड migration कहा जाता है। इसका उदाहरण है ईल। यह ईल जो कि स्वच्छ जल में पाई जाती है, ये नए स्वच्छ जल की तलाश में पॉन्ड से बाहर निकलकर मार्शी एरिया से होते हुए यह दूसरे पॉन्ड पर पहुंच जाती है। इस तरह के प्रवास को शोरवर्ड migration कहा जाता है। आइए अब हम देखें migration के लिए कौन-कौन से फैक्टर्स ये जिम्मेदार होते हैं। पहला, गोनेड्स। मछलियों में जब गोनेड्स पूरी तरह से विकसित हो जाते हैं, परिपक्व हो जाते हैं, उनके रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स पूर्ण रूप से विकसित हो जाते हैं, तो ऐसे जो मैच्योर fishes होती हैं उनके व्यवहार में परिवर्तन आता है और इस परिवर्तन के कारण से वो माइग्रेट कर जाती हैं। तो इस तरह हम कह सकते हैं कि जो सेक्सुअल डेवलपमेंट है, इस सेक्सुअल डेवलपमेंट के कारण से fishes को स्टिमुलेशन मिलता है, प्रेरणा मिलती है और वो migration करते हैं। दूसरा, जिस हैबिटेट में, जिस आवास में वो रहते हैं, वहाँ पर यदि भोजन की कमी है तो भोजन की आवश्यकता को पूरा करने के लिए वो प्रवास कर जाते हैं। तो भोजन की कमी भी एक महत्वपूर्ण कारण है। तीसरा, आवास में फिजियोकेमिकल चेंजेस होना, पानी की गुणवत्ता में कोई भौतिक और रसायन परिवर्तन होने लगता है। इसके फलस्वरूप fishes किसी सुरक्षित और अनुकूल वातावरण की तलाश में वहां से माइग्रेट कर जाती हैं। मौसम या वातावरण में परिवर्तन, पानी के तापमान में या क्लाइमेट में किसी तरह का अचानक परिवर्तन भी fishes को migration के लिए प्रेरित करता है। शरीर पर जमा हुआ फैट भी fishes को migration के लिए प्रेरित करता है। हाई मेटाबॉलिक रेट के कारण से fish के शरीर पर फैट जमा हो जाती है और ये जमा हुआ फैट fish को migration के लिए प्रेरित करती है, उसे बाध्य करती है। अब हम देखें सिग्निफिकेंस ऑफ migration, migration का क्या महत्व है। migration के बेनिफिट्स या लाभ इस तरह से हैं। पहला, पर्याप्त मात्रा में भोजन उपलब्ध होता है।
दूसरा, migration से fishes को नया सुरक्षित आवास उपलब्ध होता है। तीसरा, प्रतिकूल परिस्थितियों से इन्हें सुरक्षा मिलती है। और चौथा, प्रजनन हेतु सुरक्षित वातावरण और अनुकूल वातावरण भी इन्हें मिलता है। और पांचवा है, अंडों तथा शिशुओं के विकास के लिए उन्हें अनुकूल वातावरण, भोजन और सुरक्षित स्थान मिलता है। ये migration के बेनिफिट्स हैं। आइए अब हम देखें migration से क्या-क्या हार्म है, क्या-क्या नुकसान होते हैं। पहला, risk of predation during migration. प्रवास के दरमियान दूसरे परभक्षियों द्वारा खा लिए जाने का जोखिम निरंतर बना रहता है। दूसरा, प्रवास के दरमियान वातावरण में जो सडन चेंज होता है, जो क्लाइमेट में चेंज होता है, वेदर में चेंज होता है, या हाइपोक्सिया, ऑक्सीजन की कमी हो जाने से जो fishes होती हैं ये थक जाती हैं और इसके परिणाम स्वरूप कई बार इन fishes की डेथ भी हो जाती है। और तीसरा हम देखें, प्रवास चूंकि एक स्वाभाविक प्रक्रिया है और प्रवास में सम्मिलित जो कमजोर fishes होती हैं, जिन्हें हम वीक माइग्रेंट कहते हैं, ये मर जाती हैं। क्यों? क्योंकि ये लंबी दूरी तय नहीं कर पाती हैं और ये migration के कारण से fishes में होने वाली हानियां हैं। क्वेश्चन नंबर, परीक्षा में जो प्रश्न आमतौर पर पूछे जाते हैं वो इस तरह से हैं। पहला, what is migration? Migration को परिभाषित करना है और write the name of migratory fishes. दूसरा, write the types of migration in fishes and give their suitable examples. तीसरा, write the name of 10 migratory fishes. चौथा, write note on significance of migration in fishes. पांचवा, write note on factor influencing the fish migration. और छठवां है जो निबंधात्मक पूछा जाता है, write an essay on migration in fishes. विषय वस्तु को जिन स्रोतों से हमने लिया है उनके नाम यहाँ पर दर्शाए गए हैं। धन्यवाद।